खंबा गहनी Mharo Rajasthan परिवार पे आप सबका बहुत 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 स्वागत है। करवा चौथ के दिन हम विश्व में प्रसिद्ध हमारे राजस्थान की उन रानियों, उन शतरानियों को याद करेंगे जिन्होंने जिन्होंने ना सिर्फ पतिव्रत को तो, धर्म को तो निभाया ही, उसके साथ साथ उससे भी बड़े बात अपने आत्मसम्मान की रक्षा के लिए अपने आप को आग में झोंक दिया और जौहर किया और हम सब के लिए एक बहुत बड़ा उदाहरण बन के गई हैं। अपनी शख्सियत को सब महिलाएं इतना मजबूत कर लें कि किसी की नज़र ना हो, किसी की हिम्मत ना हो कि वो आपके ऊपर नज़र भी उठा के देख सके। तो उसी की मिसाल है दास्तान जौहर, जो आज हम सब उसको कवर करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आप सबको बहुत पसंद आएगा। मेरे बारे में आप सब जानते हैं, मैं Dr. Taruna Sharma Unacademy plus पे लाइव क्लासेस लेती हूँ R A S A C F exam के लिए। आप सभी बच्चे जो भी आर पी एस सी EXAMS की तैयारी कर रहे हैं हमारे साथ Unacademy प्लस पे जुड़ सकते हैं। आर ए एस चाहे इंग्लिश मीडियम हो चाहे हिंदी मीडियम हो, और भी किसी भी आर पी एस सी EXAMS की तैयारी के लिए Unacademy प्लस को ज्वाइन करके हमारे परिवार का, Mharo Rajasthan परिवार का रेफरल कोड है दस परसेंट डिस्काउंट के लिए एम आर पी टेन, इसको यूज़ करेंगे, आप सभी को दस प्रतिशत डिस्काउंट मिलेगा। उसमें आप गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक कर सकते हैं Unacademy के आरपीएससी पेज पर जाकर, और आरएएस वाले स्टूडेंट्स दो साल का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, एसीएफ पटवारी वाले तीन महीने का, और बाकी सभी बच्चे एक साल का सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करें। डिस्काउंट कोड लगाना मत भूलिएगा एम आर पी टेन, जिससे आपको दस प्रतिशत डिस्काउंट मिलेगा। जितने भी मेरे एम आर पी एन फैमिली का हिस्सा है सभी मेरी प्लस इनर सर्कल कम्युनिटी का पार्ट बनेंगे। तो शुरुआत करते हैं Mharo Rajasthan ki Jauhar Katha से। यूं ना समझना कि घूंघट से धोरों की धरा बदनाम है, यूं ना समझना कि घूंघट से धोरों की धरा बदनाम है, बचाने को इसकी आन रखने को धरा की शान, बचाने को इसकी आन रखने को धरा की शान, कर गई जो जौहर पद्मावती उसका नाम है, पद्मावती उसका नाम है। पद्मावती जी को कौन नहीं जानता। ऐसी भी जितनी मिसालें राजस्थान में जितने जौहर हुए हैं उन्हीं को आज हम सब कवर करने वाले हैं। जौहर बोलते किसको हैं? जब भी युद्ध भूमि में हमारे वीर बांकुरों, रण बांकुरों की मृत्यु हो जाती थी, विदेशी आक्रांता जब आक्रमण कर देते थे और हमारी मृत्यु हो जाती थी, तो हमारी रानियां, हमारी रानियां अपने सतीत्व, अपने आत्मसम्मान के लिए मुगल या जितने भी विदेशी आक्रांता होते थे उनकी बुरी नज़र से अपने आप को बचाने के लिए अग्निकुंड के अंदर समा जाती थी। जय माँ भवानी, जय माँ भवानी के नारे लगाते हुए, अपनी कुल देवी की पूजा करते हुए, कुल देवी कुल देवता की पूजा करते हुए और वैवाहिक वस्त्र के अंदर दुल्हन के रूप में अपने आप को समा देती थी, समा देती थी। ये नज़ारा देखकर जो विदेशी आक्रांता होते थे, सिवाय पछताने के उनके हाथ में कुछ भी नहीं रह जाता था। और ये जौहर आग में, अग्निकुंड में ही क्यों किया जाता था? अग्निकुंड में किया जाता था ताकि मृत्यु के बाद, ताकि मृत्यु के बाद हमारी जो सनातन जो नारियां हैं उनकी देह का एक कण भी, एक कण भी विदेशी आक्रांताओं को ना मिल सके। इसे हम जौहर कहते हैं। साका किसको कहते हैं? केसरिया किसको कहते हैं? केसरिया जानते हैं जब भी युद्ध भूमि के अंदर हमें लगने लगता था कि हमारी हार होने वाली है तो स्त्रियां जौहर करती थी और हमारे जो राजा महाराजा रणबांकुरे होते थे वो केसरिया पहन करके अब तो बस मरना है, अब तो केसरिया करना है, ठीक है, केसरिया करने चले जाते थे, लड़ते लड़ते शहीद हो जाते थे। और जब भी किसी युद्ध में, जब भी किसी युद्ध में बच्चों जौहर भी हो और केसरिया भी हो, दोनों चीजें हो, तब हम उसे साका कहते हैं। तो जहां पर भी आज हम पढ़ेंगे राजस्थान का पहला साका कहाँ हुआ, राजस्थान का दूसरा साका कहाँ हुआ, समझ लीजिएगा वहां पर जौहर भी हुआ है और वहां पर केसरिया भी हुआ है। और इसमें जो एक खास बात है वो ये है, जौहर जो परफॉर्म किए जाते थे कभी भी जो हिंदू धर्म के राजाओं के साथ युद्ध होते थे उनके खिलाफ नहीं किए जाते थे, विदेशी आक्रांताओं के साथ ज़्यादा किए जाता था। ये इसलिए किया जाता था कि जो हिंदू राजा होते थे वो डिग्निटी मेंटेन करने के लिए, क्योंकि उनकी बुरी नज़र जो है वो नहीं होती थी पराई स्त्रियों के ऊपर, ठीक है। तो इसलिए जो है ये जो जौहर और साका जो प्रसिद्ध मान्यताएं हैं बच्चों, वो यही है कि विदेशी आक्रांताओं के खिलाफ ही किया जाता था, मुगलों के खिलाफ, दूसरे जो विदेशी आक्रांता आते थे उनके खिलाफ ही ये किया जाता था। और इसमें बच्चों छोटा सा डिस्क्लेमर है, अलग-अलग इतिहास में अलग-अलग लोगों ने अपने अपनी समझ के मुताबिक जो है लिखा है, तो जो भी कंटेंट मुझे जिस भी अच्छे से सोर्स से मिला है मैंने वहीं से लिया है। कोई भी गलती, कोई भी भूल चूक हो तो उसके लिए आप सब माफ़ कर दीजिएगा, ठीक है। तो साका हमने कर लिया, जब केसरिया और जौहर दोनों होगा तो उसे हम साका कहेंगे। एक अर्ध साका भी है जिसको हम आगे पढ़ेंगे, जैसलमेर के अंदर हुआ अर्ध साका। जब ये केसरिया या जौहर में से दोनों में से एक चीज हो तो उसे हम अर्ध साका कहते हैं, जिसमें किसी में केसरिया हो गया लेकिन किसी कारणवश जौहर नहीं हो सका, और किसी किसी युद्ध में अगर मान लीजिए जौहर हो गया लेकिन केसरिया नहीं हो सका तो उसे हम सब क्या कहते हैं, उसे हम सब अर्ध साका कहते हैं, अर्ध साका कहते हैं। राजस्थान का प्रथम साका, राजस्थान का प्रथम साका हुआ है रणथंभौर के किले में। रणथंभौर के किले के लिए युद्ध हुआ है। रणथंभौर के किले के लिए क्या लाइनें कही हैं जो प्रसिद्ध कवि हुए हैं उन्होंने, सिंह गमन सतपुरुष वचन, सिंह गमन सतपुरुष वचन, कदली फले एक बार, कदली फले एक बार, तिरिया तेल हमीर हट चढ़ न दूजी बार। मतलब जैसे सिंह जो है किसी जगह से जा रहा हो और सतपुरुष के वचन जो है एक ही बार में फल जाते हैं, उसी तरह से हमीर का हठ भी एक ही बार में पार उतरता है, दूसरी बार नहीं चढ़ता। इसका मतलब है जो राजस्थान का प्रथम साका हुआ है ऐसा भी माना जाता है हमीर देव जी के हठ की वजह से हुआ। तो आइए देखते हैं इसमें क्या होता है। हाँ, राजस्थान का प्रथम जो साका होता है वो रणथंभौर का भी पहला साका है, रणथंभौर के किले के लिए होता है।
अलाउद्दीन खिलजी ने 11 जुलाई 1301 को रणथंभौर के किले पर आक्रमण कर दिया था। इसका कारण था कि अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति को हमीरदीन चौहान ने अपने यहाँ पर शरण दी थी, तो उस शरण देने की वजह से ये युद्ध छिड़ गया था और इसमें केसरिया किया हमीर देव चौहान जी ने और इसके अंदर जौहर हुआ उनकी पत्नी रानी रंगा देवी जी ने। जौहर जो है अग्निकुंड में होता है, क्या जल में भी कोई जौहर हुआ है? हाँ, ऐसी भी मान्यता है कि राजस्थान का पहला जल जौहर और एकमात्र जल जौहर जो है वो हमीर देव जी की पत्नी रंगा देवी ने नहीं बल्कि उनकी बेटी जो है देवल देव ने किया था, देवल देव ने किया था। तो ये अलग अलग मान्यताएं हैं, आप इसको जैसे लेना चाहे वैसे हम इसको समझ सकते हैं। राजस्थान का दूसरा साका जो रानी पद्मावती के बारे में लाइनें पड़ी हैं, चित्तौड़गढ़ का प्रथम साका है वही हुआ है। ये अग्निकुंड देख रहे हो, यहाँ से चित्तौड़ के किले में रानी पद्मावती ने अपनी अग्निकुंड में कूद गई थी यहाँ से, और उनके पीछे उनके साथ साथ सोलह हजार रानियों, औरतों ने, बच्चों ने जो है साथ में जौहर किया था। तेरह सौ तीन के अंदर राणा रतन सिंह जी के टाइम पीरियड में ये हुआ था। अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ पर चढ़ाई की थी, चित्तौड़ पर आक्रमण किया था। रानी पद्मावती बहुत खूबसूरत थी। ये भी माना जाता है कि चित्तौड़ जो है बहुत सारे खनिजों का एक महत्वपूर्ण खजाना था, तो उसके लिए भी अलग-अलग कारण इसके बताए गए हैं। तो इसमें रानी पद्मिनी सहित सोलह हजार महिलाओं ने जौहर कर लिया था राणा रतन सिंह जी की मृत्यु के बाद, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ी मिसाल है। इसके अंदर गोरा बादल ने साका किया था, गोरा बादल ने साका किया था। इसकी खास बात क्या है, चित्तौड़ का पहला साका, राजस्थान का दूसरा साका, इसमें अलाउद्दीन खिलजी जो है, अलाउद्दीन खिलजी जो है आठ महीने तक इस किले तक नहीं पहुंच पाया था। आठ महीने तक वो कोशिश करता रहा, कोशिश करता रहा, नहीं पहुंच पाया था। और ऐसा किसने बखान किया है, आमिर खुसरो ने अपनी किताब लिखी है उन्होंने खजाऊ उल फतू, उसके अंदर उन्होंने बताया है कि दो बार जो सामने से अटैक किया गया इस किले के ऊपर वो फेल हो गया था। जो दो बार सामने से अटैक किया गया था चित्तौड़गढ़ के पहले साके के अंदर वो फेल हो गया था बच्चों। इसमें अलाउद्दीन जो है इसके अंदर उन्होंने ऑर्डर कर दिया था अपने, उनको अलाउद्दीन ने अपने सिपाहियों को जो भी थे कि पत्थरों से मारो पर इस किले के भेदो, इसको भेदो, किसी तरह इसके अंदर एंट्री करो, लेकिन वो नहीं मिल पा रही थी। लेकिन जब हाल ही में फाइनली जब राणा रतन सिंह जी की मृत्यु हो गई थी, उसके बाद इसमें हिंदू जो पुरुष थे जितने भी तीस हजार हिंदुओं का आमिर खुसरो ने लिखा है अपनी किताब के अंदर, बताता है जैसे घास को उखाड़ देते ना उस तरह से उनको जो है मौत के घाट पर उतार दिया गया था, या यूं कहें तो ज्यादा सही होगा अगर जब वो शहीद हो गए थे। उसके बाद जो है ये एक बहुत प्यारी लाइन से करना चाहिए, वीरों ने किया था केसरिया बाना, वीरों ने किया था केसरिया बाना, माँ पद्मिनी जौहर में सती हुई थी, माँ पद्मिनी जौहर में सती हुई थी। कैसे भूल जाएं गोरा बादल को, कैसे भूल जाएं उन गोरा बादल को जिनकी रण में वीर गति हुई थी, जिनकी रण में वीर गति हुई थी। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि आज ये टॉपिक हम कवर कर रहे हैं, बहुत ही अच्छे और इम्पॉर्टेंट दिवस पर हम इसको कवर कर रहे हैं। राजस्थान की तीसरे साके की मिसाल बना है बाड़मेर का सिवाना किला।
बाड़मेर का सिवाना किला, ये किला यहाँ पर हुआ साका 1308 के अंदर। जौहर और केसरिया दोनों चीजें हुई हैं। दिल्ली सुल्तान जो है अलाउद्दीन खिलजी, ज्यादातर जितने जौहर साके हुए हैं अलाउद्दीन खिलजी के हुए हैं। सिवाना पर आक्रमण कर दिया और यहाँ पे सिवाना के राजा जो थे शीतल देव और उनके बेटे सातल देव और सोम ने जो है इकट्ठे जो है सबने साका किया था और रानियों ने यहाँ पर जौहर किया था। इसके बाद बात करते हैं राजस्थान के चौथे साके की। राजस्थान के चौथे साके की निशानी बना है बच्चों जालोर का पहला साका जालोर के किले के अंदर हुआ, ठीक है, 1311 में। यहाँ पर भी अलाउद्दीन खिलजी ने आक्रमण कर दिया था और जालोर के शासक थे उस समय कान्हड़ देव और उनके बेटे उनके बेटे वीरम देव ने साका किया था। सारी रानियों ने इसमें जौहर किया था, सारी रानियों ने इसमें जौहर किया था। अब हम बात करते हैं चित्तौड़गढ़ के पहले साके की मिसाल बनी लारा राणा रतन सिंह और रानी पद्मावती। चित्तौड़गढ़ का दूसरा साका भी बहुत महत्वपूर्ण है। अभी तक जो साके पढ़ रहे वो 1300 के अंदर हुए थे, अब हम आ गए हैं 1534 के टाइम पीरियड में। तो गुजरात के शासक बहादुर शाह ने चित्तौड़ के किले पर आक्रमण कर दिया था और यहाँ पर इस टाइम पर चित्तौड़गढ़ के राजा थे विक्रमादित्य और इसके अंदर राणा सांगा की पत्नी रा, माँ रानी करणवती जो थी, करमवती, वो यहाँ की राजमाता थी। उन्होंने हुमायूं को राखी भी भेजी थी मदद के लिए, लेकिन हुमायूं से कोई जवाब नहीं आया तो उनको कुछ मिला नहीं। तो यहाँ पर रानी कर्मवती जो है, कर्मणवती भी इनको बोलते हैं, और प्रतापगढ़ के शासक बाघ सिंह ने साका किया था इसके अंदर। तो ये चित्तौड़ के दूसरे साके की मिसाल बना है, ठीक है। रानी कर्मणवती जो है इन्होंने ये साका किया। मेवाड़ का तीसरा साका कब हुआ बच्चों? मेवाड़ का तीसरा साका हुआ है पंद्रह सौ सड़सठ में। पंद्रह सौ सड़सठ में राणा उदय सिंह के शासनकाल के अंदर अकबर के टाइम पे, मुगल राजा किसके टाइम पे? अकबर के टाइम पर। इसमें जयमल और पत्ता जो है इनके नेतृत्व में युद्ध लड़ा गया था, युद्ध लड़ा गया था। चित्तौड़ की सेना ने का इन्हों चित्तौड़ की सेना ने मुगल की सेना का बहुत कड़े तरीके से जो है विरोध किया, उनसे बहुत हिम्मत से लड़े और यहाँ की स्त्रियों ने जो है फिर फाइनली क्या किया था, जौहर किया था। तो एक जौहर ये हुआ था। तो यहाँ पे लड़ते उस समय जौहर करते हुए जितनी बड़ी पदवी होती है उतनी बड़ी जिम्मेवारी होती है, ठीक है। तो ये भी आप यहाँ से सीख सकते हैं। जैसे जैसे कोई राजा रानी के पद पर बैठा है तो इसका मतलब ये नहीं है कि जीवन बहुत आसान है, बहुत ऐशो आराम मिल गया, नहीं, बहुत जिम्मेवारी होती थी, उसूलों पर टिके रहे हैं, तभी आज हम इतने सालों सदियों के बाद भी इन सबको याद कर रहे हैं और हमारे लिए एक बहुत बड़ा उदाहरण है, एग्जाम्पल है। इसके बाद सिवाना बाड़मेर में दूसरा साका हुआ बच्चों पंद्रह सौ नब्बे में अकबर के टाइम पीरियड में हुआ, ठीक है। और यहाँ पर जो है कल्ला और रायम लोत ने साका किया था, कल्ला और रायम लोत ने यहाँ पे साका किया था और इनकी रानियों ने बच्चों जौहर किया था।
हमने चित्तौड़ के साके देखे, बाड़मेर सिवाना के साके देखे, अब हम बात करते हैं जैसलमेर। जैसलमेर के ढाई साके बहुत बहुत प्रसिद्ध है, बहुत प्रसिद्ध हैं। पहले दो साके पूर्ण हुए थे, मतलब जौहर और केसरिया हुआ, लेकिन ढाई साका मतलब आधा साका हुआ जिसमें केसरिया तो हुआ लेकिन जौहर नहीं हो सका, ठीक है। तो पहला साका अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पे हुआ था यहाँ पे, ठीक है। दूसरा साका फिरोज शाह तुगलक के टाइम पीरियड में हुआ था और तीसरा साका जिसे हम अर्ध साका कहते हैं ये हुआ था लूणकरण के टाइम पीरियड में। यहाँ पे राजा कौन थे? लूणकरण थे और इनके टाइम पीरियड में कंधार के राजा आमिर अली ने आक्रमण किया था। तो इसमें केसरिया हो गया था लेकिन जौहर नहीं हो पाया था, इसलिए हम सब इसे क्या बोलते हैं? जैसलमेर के ढाई साके बोलते हैं। अब बात करते हैं गागरोन के साके की। बड़ी मिसाल है, गागरोन का किला झालावाड़ के अंदर है, बहुत ही फेमस किला है जो बिना किसी नींव के बनाया गया है, ठीक है। तो विश्व का एकमात्र ऐसा किला है। यहाँ का प्रथम साका हुआ चौदह सौ तेईस में, बहुत ही प्रसिद्ध पराक्रमी राजा है अचलदास खींची जी के शासनकाल में। मांडू के राजा होशंग शाह ने आक्रमण कर दिया था, आक्रमण कर दिया था। यहाँ पे इतनी सारी रानियों ने जौहर किया था अग्निकुंड में जान देकर, और अचलदास खींची दी आखिरी दम तक लड़ते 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 इन्होंने केसरिया किया था, केसरिया किया था। लेकिन यहाँ पर जो अचलदास खींची जी का कमरा है, ये कहते हैं कि ये जो राजा था होशंग शाह, इसने कभी हिम्मत नहीं की उनके कमरे में जाने की। आज भी इनकी जो आत्मा है वो वहाँ पर घूमती है और इनके लिए हुक्का वगैरह सब रखा जाता है। जो इनका कमरा है वहाँ पर ये हुक्का पिया करते थे। तो ये मान्यता है लोगों की कि जो होशंग शाह है उसने किला तो जीत लिया, लेकिन जो मेन कमरा था राजा का, अचलदास खींची जी का, वहाँ जाने की हिम्मत उसने कभी नहीं की, कभी भी हिम्मत नहीं की। और ये बच्चों अग्निकुंड है। अग्निकुंड में ये होता है, स्त्रियां जौहर करने से पहले अपने मेहंदी के हाथों के निशान छोड़कर जाया करती थी कि वो जो विदेशी आक्रांता है देख के थर थरा जाते थे। वो अग्निकुंड की अग्नि जो होती थी बहुत तेज होती थी, उसकी गर्मी बहुत तेज होती थी। जो चित्तौड़ का किला था ना, पहला रानी पद्मिनी वाला जो हुआ था, उसमें उस जगह पे आज भी लोग जाने से डरते हैं। वहां पे बहुत नेगेटिव ऊर्जा, इतनी तेज अग्नि है वहां का, तो कोई भी उस अग्निकुंड तक जाने की इतनी ज्यादा हिम्मत नहीं कर पाता है, ऐसा माना जाता है। तो गागरोन का किला जो है मिसाल, एक मिसाल बना है। यहाँ पर चौदह युद्ध लड़े गए हैं और दो जौहर हुए हैं, चौदह युद्ध और दो जौहर हुए हैं। गागरोन का दूसरा जो साका हुआ है यहाँ पे बच्चों, वो हुआ है गागरोन का दूसरा साका चौदह सौ चवालीस में, चौदह सौ चवालीस में मांडू के ही सुल्तान महमूद खिलजी ने यहाँ पर आक्रमण करके किया था। यहाँ के फिर जो राजा थे गागरोन के, उन्होंने किया था। तो ये आज के हमारे फेमस साका और जौहर हमने पढ़े। I hope आपको पसंद आया होगा। छोटा सा प्रेजेंटेशन था। मेरी प्लस इनर सर्कल कम्युनिटी का पार्ट बने। एम आर पी टेन कोड को यूज़ करना ना भूलिएगा। इन सारी नारियों को बहुत बहुत मेरा शत शत नमन है। आप सब मुझसे जुड़ सकते हैं मेरे Facebook page R S cracker पे। मुझसे कोई बात करना चाहे, मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है, आप मुझसे बात कर सकते हैं। अगली वीडियो में मिलूंगी किसी और नए टॉपिक के साथ। आप बताइएगा आपको किस तरह के वीडियोस चाहिए, तो उसी के ऊपर हम कंटेंट लेके आएंगे आप सभी के लिए।
और इसके साथ साथ बहुत सारी आप इसी तरह की और भी वीडियोस देख सकते हैं प्लेलिस्ट में जाके। डेली करंट अफेयर्स हम सुबह साढ़े छः बजे कवर करते हैं और उसके अलावा बाकी सारी वीडियोस टाइम टू टाइम आती रहती हैं। आपका एक भी वीडियो मिस ना हो, आपका एक भी वीडियो मिस ना हो, इसलिए सब्सक्राइब करने के बाद घंटे बजा के यूट्यूब पे अपने मोबाइल में सेटिंग्स ऑन कर लीजिएगा ताकि आपका एक भी वीडियो मिस ना हो, जो भी वीडियो है आपको मिल जाए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और इसे शेयर कीजिएगा। Mharo Rajasthan की ये जो साका जौहर की जो गौरव गाथा है, बच्चे बच्चे को पता होनी चाहिए। तो ये सिर्फ ये नहीं है कि आरपीएससी की जो तैयारी कर रहे हैं उन्हीं को भेजें, मैं चाहती हूँ आप हर बच्चे को दिखाएं, हर बच्चे हर गांव मोहल्ले में Mharo Rajasthan होना चाहिए, क्योंकि हमारा मोटो है पढ़ेगा भी Mharo Rajasthan और बढ़ेगा भी। तो अगली वीडियो में मिलती हूँ, तब तक आप सबको मेरी घनी घनी राम राम।